गोबर कोटा के जवाहर नगर थाना इलाके से है जा गोबरिया बावडी चोराहे के पास एक हॉस्टल की मैस में सिलेंडर फटने से धमाका हो गया इस दोरान आग लगने से चातरों में हडकम का माहौल हो गया और सभी चातरों ने इधर दर भाग कर अपनी जैसे तैसे जान बचाई आग की सूचना पर दमकल विभाग की गाड़ियां मोके पर पहुंची और इस्थानी लोगों की मदद से आग पर काबू पाया गया आपको बता दें गोबरिया बावडी सरकिल के पास एक मकान में तीन मंजिला होस्टल संचालित है जिसमें करीब 66 रहते हैं इस दोरान मैस में रखे सिलेंडर में अचानक से आग लगई और वहीं प्रथम द्रश्टिया लोगों ने बताया कि अगर समय रहते हैं पर काबू नहीं पाया जाता तो कोई भी बड़ा हाथसा हो सकता था देश और दुनिया की हर छोटी बड़ी खबर के लिए सब्सक्राइब करें एवन टीवी न्यूज साथी बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप पासकें ताजा खबरों की नोटिफिकेशन